नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको मीणा जाति का इतिहास बताएंगे। मीणा शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, मीणा किस कैटेगरी में आते हैं, मीणा जाति की जनसंख्या कितनी है, कितनी उपजातियां हैं, कहां पाए जाते हैं, क्या मूल रोजगार है, ये सब हम आपको बताएंगे। मीना या मीणा भारत में पाई जाने वाली एक आदिवासी जाति है। इन्हें भारत के प्राचीनतम जातियों में से एक माना जाता है। इस जाति की गिनती भारत के वीर क्षत्रिय योद्धाओं में की जाती है। जीवन यापन के लिए यह मुख्य रूप से खेती और पशुपालन पर निर्भर है। हालांकि अब यह आधुनिक शिक्षा, रोजगार के अवसरों का भी खूब लाभ उठा रहे हैं। हर क्षेत्र में प्रगति कर रहे हैं, अपनी मजबूत स्थिति भी दर्ज करा रहे हैं। अधिकांश मीणा लोग हिंदू धर्म का अनुसरण करते हैं। भगवान मीन, भगवान शिव, दूसरे हिंदू देवी देवताओं की पूजा करते हैं। यह हिंदी, मेवाड़ी, धुंधरी, गढ़वाली, मारवाड़ी, मालवी, भीली भाषा बोल लेते हैं। सबसे पहले आपको मीणा किस कैटेगरी में आते हैं ये बताते हैं। आरक्षण व्यवस्था में इन्हें कई राज्यों में अलग अलग वर्ग में रखा गया है। राजस्थान में यह अनुसूचित जनजाति तो मध्य प्रदेश के विदिशा जिले की सिरोंज तहसील में इन्हें अनुसूचित जनजाति के रूप में रखा गया है, जबकि राज्य के दूसरे जिलों में इन्हें पिछड़ा वर्ग यानी कि मध्य प्रदेश में ही दूसरे जिलों में ये पिछड़ा वर्ग में है। वहीं महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, हरियाणा में इन्हें ओबीसी में शामिल किया गया है। अब बताते हैं कि मीणा जाति की जनसंख्या कितनी है देश में और ये कहाँ पाए जाते हैं। वैसे तो मुख्य रूप से राजस्थान में रहते हैं, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हरियाणा में भी इनकी कुछ आबादी है। जनसंख्या के मामले में राजस्थान में इनकी सबसे बड़ी जनजाति है। अलवर, भरतपुर, जयपुर, उदयपुर के आसपास के क्षेत्रों में घनी आबादी है, जबकि मध्य प्रदेश के लगभग तेईस जिलों में ये लोग रहते हैं। उत्तर प्रदेश में इन्हें राजस्थान से विस्थापित माना जाता है। यह कई पीढ़ियों से मुख्य रूप से पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मथुरा, संभल और बदायूं जिलों में रहते हैं। अब आपको मीणा जाति की उपजातियां कौन कौन सी हैं ये बता देते हैं। मीणा जनजाति कई कुलों में, उपकुलों में विभाजित है, जिनका नाम उनके पूर्वजों के नाम पर रखा गया है। अधखो यानी कि उपकुलों में एरियट, आहारी, कटारा, कलसुआ, खराड़ी, डामोर, घोघरा, डाली, टोमा, नानामा, दादोर, मनौत, चरपोता, महिंदा, राड़ा, दामिया, ददिया, परमार, फरगी, बमना, खत, उरात, हेला, भगोरा और वागत में ये मुख्य रूप से कुलों में शामिल हैं। मीणा शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई अब ये आपको बताते हैं। जाति का नाम संस्कृत के शब्द मीन से लिया गया है, जिसका अर्थ है मछली, और इसका एक पौराणिक इतिहास भी है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार यह भगवान विष्णु के दस अवतारों से पहले अवतार मत्स्य अवतार से इनकी उत्पत्ति का दावा किया जाता है कि ये भगवान विष्णु के अवतार ही हैं। यह प्राचीन मत्स्य साम्राज्य से संबंधित होने का दावा भी करते हैं। छठी शताब्दी में मत्स्य राजवंश के वंशज होने का भी दावा करते हैं।
एक इतिहासकार है, उन्होंने यह संभावना जताई कि प्राचीन मत्स्य साम्राज्य में रहने वाली जनजातियों को मीन कहा जाता था, लेकिन यह निश्चित रूप से नहीं कह सकते। मीणा समुदाय के लोग चैत्र शुक्ल पक्ष की तीसरी तिथि को भगवान विष्णु के मत्स्य अवतार की मत्स्य जयंती या मीनेश जयंती बड़ी धूमधाम से मनाते हैं और ये त्यौहार उनके लिए बहुत बड़ा त्यौहार माना जाता है। राजस्थान के इतिहास में जाति का महत्वपूर्ण स्थान है। इन्होंने राजस्थान के कुछ स्थानों पर शासन भी किया, यानी कि राजा के तौर पर देख भी पाए गए हैं, लेकिन बाद में मुस्लिम शासकों ने उस पर कब्जा कर लिया। कोटा, झालावाड़, करौली और जालोर जैसे कई क्षेत्रों में पहले मीणा का प्रभाव था, उन्हें आत्मसमर्पण करने के लिए मजबूर किया गया। दोस्तों, ये मीणा जाति का इतिहास था। कैसा लगा आपको, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।